सबी पत्रकार बंदूओं को मेरा नमस्कार मैंने एक कहानी पढ़ी थी बच्पन में अली बाबा और चालिस चोर लेकिन उत्तर प्रदेश में जो सरकार चल रही है वो योगी बाबा और चालिस चोर की सरकार चल रही है आज जिस ब्रस्टा चार का खुलासा मैं आपके सामने करने जा रहा हूँ अब तक जितने भी ब्रस्टा चार सामने आए उसमें सबसे बड़ा भरस्टाचार ये है जिसको आज मैं आपके सामने खुलासा करने जा रहा हूँ उत्तर प्रदेश जल आपूर्टी के मामले में राज्यों और यूटी को मिला लिया जाये तो 31 नमबर पर है 31 मात्री 11 प्रतिसत लोगों को ही हम पाइप लाइन के जरिये जल की आपूर्टी कर पाते हैं और इसलिए भारत की सरकार ने एक योजना की सुरुवात की जल जीवन मिसन और इस जल जीवन मिसन में घर घर लोगों को जल पहुँचाने की योजना बनाई गई पाइप लाइन के जरिये घर घर में पानी पहुचाने की योजना बनाई गई गावगों में घर पहुचाने की पानी पहुचाने की योजना बनाई गई और योजना कोई मामूली योजना नहीं थी योजना एक लाख बीस हजार करोण की योजना एक लाख बीस हजार करोड की योजना और उस योजना में भरस्टाचार का ऐसा खेल सुरू हुआ कि देखकर नटवर लाल को भी शर्मा जाए ऐसा भरस्टाचार का खेल सुरू हुआ कि टूजी भूल जाओ कोईला घोटाला भूल जाओ उत्तर प्रदेश का एनरेचम घोटाला भूल जाओ इन सारे घोटालों को पीछे छोड़ते हुए आदित नाट की सरकार ने जल जीवन मिसन में महा घोटाला करने का काम किया और ये घोटाला हो किसकी देखरेख मेरा है आदित नाट जी की सरकार के सबसे करीबी मंत्री उनके डॉक्टर महेंदर सिंग जो जल सक्ती मिसन और जल जीवन मिसन का कारे देख रहे हैं उनके निगरानी में ये भरस्टाचार हो रहा है प्रमुक सच्चु अनुराज सिर्वास्तो चीफ इंजीनियर आलोक कुमार से नहां ये तमाम लोग मिलके लगबक 30,000 करोन रुपए का बरस्टाचार की इनोंने योजना तयार की 30,000 करोन का बरस्टाचार और बरस्टाचार क्या है मैं एक एक करके बता रहा हूँ एक कंपनी है रस्मी मेटेलिक्स जिस कंपनी को जल जीवन मिसन में जहां पर हजारो करोन की पाइप सप्लाई होनी है वो हजारो करोन की पाइप सप्लाई का काम दिया गया रस्मी मेटेलिक्स ये जो कंपनी है इसका नाम याद रखिएगा ये रस्मी मेटेलिक कंपनी उडीसा में घटिया पाइप के कारण रिजेक्ट हो जाती है उड़ीसा की सरकार घटिया पाइप के कारण इस रस्मी मेटेलिक को रिजेक्ट करती है इस रस्मी मेटेलिक कमपनी को मध्द प्रदेश की सरकार भरस्टाचार के कारण घटिया पाइप के कारण रिजेक्ट करती है रस्मी मेटेलिक कंपनी को वेस्ट बेंगोल की सरकार घटिया पाइप के कारण रिजेक्ट करती है ब्लैक लिस्टेट करती है रस्मी मेटेलिक कमपनी को जारखंड की सरकार घटिया पाइप के कारण रिजेक्ट करती है रस्मी मेटेलिक कमपनी को पंजाब की सरकार घटिया पाइप के कारण रिजेक्ट करती है जिस सेना की बात ये लोग करते है जिस आर्मी की बात ये लोग करते है उस सेना ने उस आर्मी ने रस्मी मेटेलिक कमपनी को घटिया पाइप के कारण रिजेक्ट किया इसके आगे आते हैं जब ये कमपनी कई राजियों में इसके घटिया पाइप के कारण रिजेक्ट हो गई मैं पूछना चाहता हूँ आदितनाज जी मैं पूछना चाहता हूँ उनके भरस्ट मंत्री डॉक्टर महेंच सिंग से क्यों आपने इस कमपनी को हजारो करोड रुपे का ताम दिया और एक अखंड परताफ सिंग जी है इनके एग्जेक्टिटिव डिरेक्टर इन्होंने जांच के आदेश दिये जांच के अपर जिलाधिकारी को जांच के आदेश दिये कि जांच करके बताओ इस कमपनी के बारे में इसकी क्वालिटी के बारे में इसके पाइप की क्वालिटी के बारे में और इनकी ये चिट्थी माई की है और 28 जून को ये रिपोर्ट आ गई अपर जिलाधिकारी जहासी की कि ये कमपनी का जो पाइप है ये घटिया पाइप है और इस पाइप को मानक के अनुरूप नहीं है इस्तेमाल नहीं करना चाहिए इस कमपनी के बारे में यूनिट कॉडिनेटर जो जल जीवन मिसन के जीपी सुकला जी है इन्हों ने लिखा कि कमपनी का पाइप मानक के अनुरूप नहीं है इसको ठेका नहीं मिलना चाहिए इस कमपनी के बारे में अधो मानक है ये परियोजना प्रबंधक महेश कुमार जी ने लिखा इस कमपनी के बारे में सैनेसेस टेक्निकल लिमिटेड कंपनी है इसने जाच करके बताया इस कंपनी के बारे में कंपनी घट्या पाइप देती है इसके बारे में CSGS इंडियन कंपनी ने जाच करके बताया इस कंपनी के बारे में उत्तर प्रदेश के मुख्य अभियंता जो पूर्ब में थे आई के सिर्वास्तो जी पहले के चीफ इंजीनियर उन्होंने लिखके दिया ये कंपनी घटिया देती है और इसकी हिस्ट्री जो सबसे इंपॉर्टेंट है इस कंपनी के बारे में सेंट्रल एकनॉमिक इंटेलिजन्स ब्यूरो ये इसकी रिपोर्ट है सेंट्रल एकनॉमिक इंटेलिजन्स ब्यूरो उसकी रिपोर्ट है कि रस्मी मेटेलिक जो कंपनी है ये बोगस इंवेस्टमेंट कराती है फरजी सेल कंपनीज बनाती है और एक नहीं इसकी कई फरजी कमपनियां है ये इसकी रिपोर्ट है और इसके बाद उत्तर प्रदेश के आदित नाज जी की सरकार के चीफ इंजीनियर महोदे आलोक कुमार सिनहा जी ये प्रमुक्ष सचीव अनुराग सिर्वास्तो इनके मंत्री डॉप्टर महें सिंग ये हजारो करोर रुपए का ठेका देने के लिए पाइप सप्लाई देने के लिए बाकाइदा चिठी डाज जारी करते हैं और इसमें लिखते हैं कि क्वालिटी एस्वरेंस प्लान इसका एप्रूब हो चुका है और इसी कमपनी से आप लोग पाइप की खरीद कीजिए जो कमपनी इतने राज्यों में ब्लैक लिस्टेड हो चुकी जो कमपनी इतने राज्यों में घटिया पाइप देने के लिए चिन्नित की जा चुकी उसको भगाया गया उस कंपनी को आदित नाज जी का सबसे करीबी मंत्री हजारो करोड रुपे का ठेका क्यों दे रहा है ये सवाल मैं पूछना चाहता हूँ अब तो आप मैं जो कह रहा था उसको सुन रहे थे अब मैं आपको बताता हूँ इनके विधायक क्या कह रहे हैं इ ये भारती जनता पाटी के विधायक हैं और ये कह रहे हैं कि डाक्टर महेंदर सिंग को डाक्टर महेंदर सिंग कौन है सरकार के मंत्री हैं जलसक्ती मंत्री डाक्टर महेंदर सिंग को दो करोड रुपे की रिश्वत देने के लिए पांच लाख दस लाख रुपे जेई से एई से इंजीनियर से विभाग से वसूला जा रहा है कठा किया जा रहा है यह मैं नहीं कह रहा हूँ यह अजे कुमार भारती जनता पार्टी के विदायक करें अलोग कुमार सिना के बारे में कह रहे हैं वही सिना जिसने यह सारा ठेका दिया रस्मी मेटेलिक को एक अजे कुमार सिंग है यह हरया से विधायक है भारती जनता पार्टी के विधायक है और यह भारती जनता पार्टी के विधायक इन्होंने भी यह ड़क्टर अजे कुमार की चिठी है और एक अजे कुमार सिंग की चिठी है जिसमें सुरेश खन्ना जी संसदिय कारमंत्री ने लिखा कि आप इस पर कारवाई करके बताईए जो आरोप आलोग कुमार सिनहा पर लगाए गए हैं बाकाईदा प्रस्ट उठाया गया था विधान सबा के अंदर और इस पे संसदिय कारमंत्री ने जवाब मांगा है यह हरया के विधायक ने चिठ्छी जो लिखी थी जो प्रस्ट न लगाया था उससे संबंदित काज़ात है इसके पहले कि मैं इस घोटाले के बारे में बताओ थोड़ी सी टेकनिकल चीज है जो आपको समझना पड़ेगा मेरे पास जल जीवन मिशन स्री राम की नगरी आयोध्या रीजन की जानकारी है कानपूर रीजन की जानकारी है आगरा रीजन की जानकारी है और इसमें क्या लिखा है इसमें साफ तोर पे लिखा है उत्तर प्रदेश जल निगम जो उत्तर प्रदेश सरकार का विभाग है वो अगर किसी काम को कराता है पंद्रा सो अस्ती रुपए में तो वही काम जल जीवन मिशन के तहत हो रहा है दो हजार पैंसट रुपए में जो काम जल निगम कराता है पंद्रा सो एक रुपए में वो काम जल जीवन मिशन में कराया जा रहा है 2100 रुपए में ऐसे तमाम आकड़े इस टेबल में दिये गए हैं इसको पढ़ूँगा तो घंटों लग जाएंगे ऐसे तमाम आकड़े इस टेबल में दिये गए हैं 35%, 40%, 45% रेट की विद्धी करके जो मानक उत्तर प्रदेश विभाग के जलनिगम के द्वारा तै और नर्धारित मानक हैं उससे 40-40% दाम बढ़ाकर डाक्टर महेंदर सिंग जी आपने क्यों टेंडरिंग कराई क्यों ठेका कराया क्यों इसमें हजारो करोन का भरस्टाचार कर रहे हो लोगों के पानी का पैसा खा रहे हो लोगों के घर में पहुँचने वाले पाइप लाइन का पैसा खा रहे हो लोगों के घर में पहुँचने वाले जल का जल की आपूर्ती का पैसा खा रहे हो इस से ज़्यादा दुर्भाग पूर्ण कुछ नहीं हो सकता है और ये जल जीवन मिसन की वेफसाइट पे दिया गया है कि मातरी 11 प्रतिसत लोगों को ही हम पाइप लाइन के जरिये सप्लाई करते हैं ये उत्रप्रदेश का दुरभाग्य है हम लोग 31 नंबर पर हैं अगर यूटी और राज्यों को मिला लिया जाए और मैं पहले भी इस बात का खुलासा कर चुका हूँ आज फिर से दोरा दे रहा हूँ आज एक तागर जिसंगे ज़ड़ा हुआ और मिला है थार्ड पार्टी इंस्पेक्शन जो होता है उसके लिए भारस सरकार का मानक तरह है कि थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन जो होगा जल जीवन मिशन भारस सरकार के मानक के तहट 0.04% से ज़्यादा उसमें आप पैसा नहीं लगा सकते टोटल एमाउंट का लेकिन क्या किया गया चिन्नाई में केरल के अंदर जितनी योजना है उसका 0.4% थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन में लगता है चिन्नाई में 0.15% 0.15% में थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन का ठेका हो जाता है लेकिन उत्तर प्रदेश में डाक्टर महेंदर सिंग जी के हाँ आदित नाज जी के सबसे करीवी मंत्री जो अपने आपको इमानदार होने की सरकार कहती है यह अली बाबा और 44 के कथन को पूरा करने वाली सरकार 1.33% पैसा टोटल इमाउंट का थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन में खर्च करती है यानि करीब करीब पंद्रह सो करों रुपे थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन के नाम पे और इसमें ये बात समझना जरूरी होगा कि जो डेली सुपरवीजन है उससे ज़्यादा थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन है जो डेली सुपरवीजन होता है उसकी कास्ट ज़्यादा होनी चाहिए लेकिन जो थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन मौके मौके पर होता है उसकी कास्ट ज़्यादा रखी गई है तो ब्रस्टाचार का खुला खेल है 30-35% ओवर टेंडरिंग करके 120,000 करोड की योजना में 30-35,000 करोड रुपए का भरस्टाचार किया गया है मैं आदित नाज जी की सरकार से कहना चाहता हूँ आपने हर अपराच पे परदा डाला हमने आक्सी मीटर का भरस्टाचार खोला थर्मोमीटर का भरस्टाचार खोला गैस सिलंडर का औक्सीजन गैस सिलंडर का ब्रस्टाचार खोला और उन सारे ब्रस्टाचारों पर आपने पर्दा डाल दिया आपने SIT बनाई और कहा कि 10 दिन में रिपोर्ट देंगे आज तक आक्सीमीटर और थर्मोमीटर के घोटाले की जाच की रिपोर्ट नहीं आपाई मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ ये 30 हजार करोन रुपए के घोटाले का मामला है मंदिर के चंदा चोरी के ब्रस्टाचार को हमने खोला उसमें कोई जाच आपने नहीं कराई वेंटिलेटर में ब्रस्टाचार का मामला हमने खोला उसमें कोई जाच नहीं कराई ये जल जीवन मिसन में 30 से 35 हजार करोन रुपए के ब्रस्टाचार का मामला है इसकी सी बी आई जाच कराईए इसकी हाई कोर्ट मॉनिटर्ड S.I.T. से जाज कराईए वरना आम आदमी पार्टी एक सब्ता का समय सरकार को दे रही है एक सब्ता के बाद पूरे उत्तर प्रदेश में आम आदमी पार्टी इसको लेकर धरना करेगी पंद्रा आगस्त की तारीख के बाद हम लोग पंद्रा आगस्त तक अगर इस ब्रस्टाचार के मामले में कारवाही नहीं हुई अगर डॉक्टर महेंदर सिंग योगी आदित नाज जी के सबसे करीबी मंत्री पर कारवाही नहीं हुई अनुराग सिरवास्तो प्रमुक सचिव पे कारवाई नहीं हुई आलोक कुमार सिनहा जो इनका भ्रस्ट अधिकारी है उस पर कोई कारवाई नहीं हुई अगर इन लोगों पर कोई कारवाई नहीं की गई इसकी जाच सुरू नहीं की गई तो पंद्रा अगस्त के बाद आम आदमी पार्टी इस मुद्दे को लेकर व्यापक जनांदोलन पूरे उत्तर प्रदेश में चलाएगी ये मेरा पूरा विसे था आपके कोई सवाल हो तो आपको सकते हैं देखे मैंने आपको कहा कि भरस्टाचारियों की सरकार है आकंट भरस्टाचार में डूबी हुई है इमानदारी का ढोल पीटते थे इमानदारी का दावा करते थे हमने परत दरपरत एक-एक विभाग का भरस्टाचार खोला कारवाही ना करने का मतलब है कि सरकार पूरी तरीके से इसमें सामिल है मुख्यमंत्री का कार्याल है मुख्यमंत्री इस पूरे ब्रस्टाचार में सामिल है आपने सडक का उदारण दिया सडकों में ब्रस्टाचार नहरों में ब्रस्टाचार नदियों में ब्रस्टाचार क उजला योजना का लाव गरीबों को नहीं मिल पाया इस पर दो तीन जो कानूनी कारवाई के हैं वो एक तो इस सम्मन में हम बताना चाहते हैं कि मानिए संजर सिंग द्वारा जी द्वारा जितने भी फ्रेस कांफरेंस किये गए हैं उसमें जो भी बोला गया है उसको वैधान ग्रिष्टी से कोर्ड के संग्यान में लाना एक सो चपन तीन करना लोकायुक्त के यहा जाना वो कारवाई यह ने पूरी कर लिए और सब जगर से नोटिसें जारी हैं कारवाई चल रही है हम लोग वेधान पर विश्वास करते हैं वेधानिक तरीका अपनाते हैं इस बिं इंदर सरकार से ये निर्देश थे कि ये जो जल्द जीवन योजना है ये गाउं के निवासियों के पूछ कर ग्राम प्रधान से पूछ कर ग्राम प्रधान के नियंतरर में ग्राम प्रधान से कही हुई एजेंसी से ये करा ही जाएगी लेकिन ये सारे नियमों को दरकिनार कर भारत सरकार के निर्देशों को ती अवहिलना करते हुए इन्होंने अपने ठेकेदार लखनव से सीधे बेजे और उनको कहा कि करेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे सिंधा है इन तीनों के खिलाब हम वैधानिक करवाई करेंगे वैधानिक ग्रष्ट इसे माननी संजय सिंग जो हमारे नेता है और जिनों ने पूरे हिम्मत और बादुरी के साथ भस्ताचार के खिलाब मुहिम चलाने की शपद लिए हम उनके मार्ग दर्ष्टन पर चलते हु दो इसको मेल भी करा दूँगा प्रेडिया फाइल भी जा दूँगा